नमस्कार दोस्तों, मैं राजकुमार थेनुआ आज आपको बताऊंगा for loop के बारे में। आपने हमारे पिछले लेक्चर में देखा था वाइल loop, आज आप देखेंगे for loop. तो जो प्रॉब्लम आपने वाइल loop से की थी उसे for loop से भी कर सकते हैं, दोनों के अपने अपने फायदे नुकसान हैं। तो for loop का जो सिंटैक्स है वो कुछ इस तरीके से होता है, for index is equal to expression, then statement one, statement two और एंड। तो यहाँ पर बेसिकली आपने जो एक्सप्रेशन दिया है, जो इंडेक्स वैल्यू दी है, उसके हिसाब से ये रन होगा, उतनी बार एग्जीक्यूट होगा। जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि for loop हमें पहले से पता होता है कि कितनी बार रन होगा, वो यहाँ पर लिखा रहता है कि कितनी बार रन होने वाला है। क्लियर है? तो where index is loop variable, यहाँ पे इंडेक्स जो होगा loop वेरिएबल होगा, जैसे आई ले सकते हैं आप, जे ले सकते हैं, ठीक है। And expression is the loop control, ये loop कंट्रोल होगा। तो एक्सप्रेशन है that takes form of a vector in shortcut notation like first, फिर इंक्रीमेंट और लास्ट, कोई रेंज जैसे हम देते थे उस तरीके से कि जो आई है वो उसमें कितना इंक्रीमेंट होना चाहिए उस तरीके से। तो हम इसे एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। तो मैं सिंपल सी एक प्रॉब्लम करनी है कि write a MATLAB program to calculate the factorial of a number. हमें किसी एक नंबर का फैक्टोरियल कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, स्क्रीन को क्लियर कर लिया, ये तो आपको लिखना ही है। N is equal to input, input the number और न्यू लाइन ऑपरेटर लगा दिया, इससे नेक्स्ट लाइन में चला जाए कंट्रोल। तो आपको एक नंबर इनपुट कराना है जिसका आपको फैक्टोरियल लेना है और उसे आपने स्टोर करा दिया किसमें, n में। तो जिसका आपको फैक्टोरियल लेना है वो n में आ गया। उसके बाद आपने लिखा फैक्ट is equal to one, ये इनिशियलाइज कर दिया क्योंकि फैक्ट को हम आगे यूज करने वाले हैं, क्योंकि अगर इसे मैं इनिशियलाइज नहीं करूंगा तो ये अनडिफाइंड बताया जाएगा, इस वजह से हमने इसे इनिशियलाइज कर लिया। फिर मैंने loop लगाया फॉर, कि for i is equal to one to n, कि जो loop है वो एक से लेके n तक चले। अब अगर हमने यहाँ पे बीच वाला आप देखें इंक्रीमेंट वाला नहीं लगाया, वो मिस है, इसका मतलब बाय डिफॉल्ट इंक्रीमेंट वन का है। जैसे अगर सपोज यहाँ पर n में आपने फाइव एंटर किया तो ये loop है वन से लेके फाइव तक जाएगा और वन का इंक्रीमेंट होगा वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से। क्लियर है? तो ये हमने loop लिख दिया यहाँ पर। उसके बाद ये एग्जीक्यूट होगा तो इसमें क्या आएगा, fact is equal to fact into i. तो जो फैक्ट आपने पहले से वन लिख लिया है, इसे हम बेसिकली फैक्टोरियल रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं कि फैक्टोरियल कैलकुलेट होगा वो इसमें चला जाएगा। तो फैक्ट की जो वैल्यू हमने लिखी है वो पहले वन लिखी है, तो वन इंटू आई की इनिशियली वैल्यू क्या है, वन है, इस समय वन है, तो वन इंटू वन तो वो क्या आ जाएगा, वन हो जाएगा। क्लियर है? तो इसी तरीके से ही होगा। तो फैक्ट पहले हुआ वन इंटू वन तो वन आ गया। अब ये जो वैल्यू है ये किसकी वैल्यू हो गई, फैक्टोरियल की। तो ये वैल्यू अब एक तरीके से यहां पर आ गई, ये जो लिखा है हमने फैक्ट इंटू आई, और दोबारा जब loop चलेगा तो आई की वैल्यू हो जाएगी टू, तो वन इंटू टू टू हो गया। उसके बाद फिर ये टू है वो यहाँ पर आ जाएगा, ये फैक्ट की वैल्यू हो गई फैक्ट इंटू अब आई हो गया होगा थ्री, जब नेक्स्ट टाइम loop चलेगा तो टू इंटू थ्री सिक्स हो गया। अब ये सिक्स है फिर वापस यहाँ आ गया, क्यों फैक्ट में स्टोर हो रहा है ना, ये फैक्ट की वैल्यू हो गई, तो सिक्स इंटू फोर तो ट्वेंटी फोर हो गया। ऐसे ही फिर ट्वेंटी फोर आपका इधर आ गया, twenty four into five one twenty हो गया। तो बेसिकली हमने यहाँ पर n is equal to कितना लिया है, फाइव, तो हमने ये फाइव का फैक्टोरियल किया है तो इस तरीके से।
क्लियर है? तो ये एंड हो गया, प्रोग्राम यहाँ पे एंड हो गया। तो यहाँ तक एग्जीक्यूट होने के बाद फिर नेक्स्ट ये इधर जाता है, इधर से जहाँ loop है आपका, इधर से ये इधर जाएगा। इसके बाद आई को अपने आप इंक्रीमेंट कर देगा। यहाँ पर कुछ चेकिंग नहीं होगी, वाइल के केस में कंडीशन चेक होती है, यहाँ पे तो पहले से ही सेट है कि आई है वो इस तरीके से बढ़ना है। यहाँ पे आई बढ़ता जाएगा और वन की वैल्यू से बढ़ेगा। आई पहले वन था, फिर टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, कहाँ तक जाएगा, जो एन की वैल्यू आपने एंटर किया, फाइव अगर की है तो ये फाइनली फाइव तक जाएगा। क्लियर है? और फिर वापस आ गया, फिर इस तरीके से, इस तरीके से रिपीट होता जाएगा। और जब ये पांच बार रन हो जाएगा, आई की वैल्यू फाइव हो जाएगी, उसके बाद बाहर आ जाएगा। बाहर फिर आपने कर लिया F print F factorial is या परसेंटेज डी, ठीक है ना, इंटीजर वैल्यू आने वाली है तो इस वजह से परसेंटेज डी कर लिया और फैक्ट, तो फैक्ट की जो वैल्यू है जो यहाँ पर स्टोर हुई है वो यहाँ से यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी। तो फाइनली आंसर आ जाएगा फैक्टोरियल इज 120। तो इसे करके देख लेते हैं। तुमने एक फाइल में इस प्रोग्राम को लिख लिया और सेव कर लेते हैं, नाम दे दिया हमने loop प्रॉब्लम टू और इसे रन किया। तो देखिए इनपुट द नंबर, तो हमने फाइव कर दिया, क्या आ गया, फैक्टोरियल इज 120। अभी नेक्स्ट लाइन में क्यों आ रहा है, बिकॉज हमने प्रोग्राम में न्यू लाइन ऑपरेटर यूज किया है। देखिए यहाँ पर ये न्यू लाइन ऑपरेटर यूज किया है, ये है, और ये इस वजह से बेसिकली ये न्यू लाइन में जा रहा है। और यहाँ पर भी हमने न्यू लाइन किया था, इस वजह से इनपुट द नंबर वो नेक्स्ट लाइन में चला गया था जो आपने इनपुट किया है। तो आप चाहें तो ऐसा कर सकते हैं, अदरवाइज ना करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। क्लियर है? तो आई थिंक आपको for loop भी क्लियर होगा, आप आसानी से for loop लगा सकते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो आप मेरे को मेल कर सकते हैं। आई होप आपने इस लेक्चर को एंजॉय किया होगा। अगर ये आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और शेयर करें। Thank you.